जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। दोस्तों, दीपावली का त्यौहार आने ही वाला है। दीपावली से पहले लोग अपने घर की साफ़ सफाई करते हैं, नए कपड़े खरीदते हैं, अपने घर को दुल्हन की तरह सजाते हैं। साथ ही इस दिन हर इंसान अलग-अलग तरीके से माता लक्ष्मी को खुश करने में लगा रहता है। दोस्तों, दीपावली का दिन उपायों के लिए सबसे अच्छा दिन माना जाता है, क्योंकि ये सिद्ध दिन होता है। इस दिन आप जो भी उपाय करते हैं उसके बहुत ही बेहतर, बहुत ही अच्छे परिणाम आपको देखने को मिलते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक छोटा सा उपाय बताऊंगी जिससे आपके जीवन की तमाम तरह की परेशानियों का अंत हो सकता है। आपके घर में माता लक्ष्मी का वास होगा, आपका हर कष्ट, हर परेशानी खत्म हो जाएगी। तो आइए जानते हैं कौन सा है वो उपाय। दोस्तों, यदि आपको पैसों से संबंधित कोई दिक्कत है, नौकरी नहीं मिल पा रही है, घर में किसी की शादी नहीं हो पा रही है, इनकम तो बहुत होती है लेकिन खर्चे उससे ज़्यादा होने लगते हैं, घर में कलेश रहता हो, बहुत सारी परेशानियां हो, घर में कोई बीमार हो, लंबे समय से कोई बीमार हो, परेशानियां ख़त्म होने का नाम ही ना ले रही हो। दोस्तों, आपको इस उपाय को करने के लिए आपको एक पीला कपड़ा, सात हल्दी की गांठें और सात गुड़ की डलियां लेनी है और उसके साथ ही एक रुपए का एक सिक्का आपको लेना है। इसके बाद आप इन सभी चीज़ों को उस पीले रंग के कपड़े में बांध दें, यानी इन सभी चीज़ों को पीले रंग के कपड़े में बांधकर एक पोटली बना लें। फिर इस पोटली को पूजा घर में रखकर माता लक्ष्मी की पूजा करते समय माता के सामने अपनी सारी परेशानियां मन ही मन बोलें। उसके बाद आप अपनी सभी परेशानियों को भूलकर उस पोटली पर सात बार फूंक मारें और उस पोटली को ऐसी जगह पर रख दें जहां पर आप अपना धन वगैरह रखते हैं। साथ ही इस जगह पर किसी की नज़र नहीं पड़नी चाहिए, यानी इस पोटली को आपको ऐसी जगह पर रखना है जहां पर किसी की आसानी से नज़र ना पड़े। उसके बाद इस पोटली को सुबह उठकर आप बहते जल में प्रवाहित कर दें। दोस्तों, ये उपाय आपको छोटी दीपावली यानी कि नरक चतुर्दशी की रात को करना है और अगली सुबह दिवाली के दिन आपको इस पोटली को बहते हुए जल में प्रवाहित कर देना है। तो दोस्तों, माता लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए ज़रूर करें ये उपाय। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय माता दी।